हेलो दोस्तों, कैसे हैं? आज हम लोग preposition का अपना वीडियो बनाने जा रहे हैं। हम लोग पहले भी preposition का बहुत सारा वीडियो बनाया है, उस पर बहुत सारा preposition को हम लोग सीखे। अब हम लोग preposition का लास्ट सेगमेंट में चल रहे हैं दोस्त, यानी कि preposition का अब हम लोग पोस्टमार्टम करने जा रहे हैं। ओह, आप बोलेंगे सर पोस्टमार्टम, अरे पोस्टमार्टम का मतलब ये हुआ कि अब हम लोग जो भी preposition सीखेंगे, जैसे यहाँ पर जो preposition है FROM, FROM जो हम लोग लिखे हैं, अब FROM का क्या करेंगे, मतलब अब FROM का ऐसा यूज सीखेंगे कि इसके बाद अब FROM का इस्तेमाल नहीं बचता हो, कुछ बच जाएगा, एक्सेप्शंस are there, हर जगह एक्सेप्शन होता है, but most of its uses हम लोग कवर अप कर लेंगे। ज़्यादातर जितना भी हम लोग कवर कर सकते हैं हम लोग अब यहाँ पर करेंगे कि इसके बाद अब चांसेस बहुत कम बचता है दोस्त। जैसे आप यहाँ देखेंगे, हम लोग अपना समय बचाने के लिए एज यूजुअल हम लोग यहाँ पर ऑलरेडी लिख के रखे हैं ताकि समय हम लोग का बचे। मतलब FROM का इस्तेमाल हम लोग कहाँ कहाँ करते हैं, हम लोग पहले भी सीखे हैं FROM का इस्तेमाल, थोड़ा सा सीखे होंगे, लेकिन अब हम लोग इसका एक्सटेंसिव यूज से सीखेंगे, मतलब ब्रॉड लेवल पे सीख लेते हैं। FROM का इस्तेमाल कहां कहां करते हैं और कैसे करते हैं, it is very important. From का इस्तेमाल हम लोग verb plus form plus object, इसका मतलब क्या हुआ, किसी भी वर्ब के बाद हम लोग FROM का इस्तेमाल करते हैं एंड then object. अगर इस फॉर्मेट में आता है तो हम लोग ये वाला फॉर्मेट ए बोलते हैं इसको, verb plus from plus object. जैसे abstain, benefit, borrow, derive, defer, escape, hinder, have, get, prevent, protect, receive, recover, refrain, separate, subtract, plus from plus object. मतलब सिर्फ इतना ही वर्ब नहीं होता है दोस्त, वर्ब और भी होता है, बट हम क्या किए हैं कि बस थोड़ा सा just to have an idea कि इस तरह के वर्ब के साथ हम लोग FROM का इस्तेमाल करते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे, I can't prevent him from killing animals, मतलब मैं उसको जानवरों को मारने से नहीं रोक सकता।
मैं उसे जानवरों के मारने से नहीं रोक सकता। यहां पर prevent from, prevent plus someone plus from, ऐसे हम लोग इसका यूज करते हैं दोस्त, ठीक है। He died from loss of blood, वह खून की कमी से मर गया। यहां पर हम लोग वर्ब प्लस फ्रॉम इस्तेमाल किए हैं, यहां पर हम लोग verb plus somebody, someone plus from का इस्तेमाल किए। He borrowed a book from library, मतलब वह पुस्तकालय से एक किताब बोरो किया, मतलब उधार लिया, इशू करवाया। He suffered from heart disease, मतलब वह हृदय रोग से ग्रसित है। यहां पर suffer from. Count from 1 to 100, जैसे हम लोग बच्चों को सिखाते हैं 1 से 100 तक बेटा काउंटिंग करो, तो count from 1 to 100। I got a letter from father, I got a letter from father, मतलब मुझे पिताजी की चिट्ठी आई या मैंने पिताजी की चिट्ठी पाई। यहां पर दोस्त हम लोग गॉट के जगह पर हैड का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। I had a letter from father, मतलब मुझे मेरे पिताजी की चिट्ठी आई या मैंने पाई, दोनों तरीके से हम लोग इसको यूज कर सकते हैं। गॉट के जगह पर हम लोग चाहें तो यहां पर हैड भी लगा सकते हैं दोस्त, ठीक है। Separate the prince from the poor girl, अरे भैया ये तो कुछ अलग टाइप का है। देखिए इसका मतलब क्या होता है, प्रिंस मतलब राजकुमार, राजकुमार को उस गरीब लड़की से अलग कीजिए। सेपरेट मतलब अलग करना। हम जानते हैं कहानी में राजा को गरीब लड़की से प्यार हो जाता है और जो राजा के बेटे को यानी राजकुमार को, और राजा क्या चाहता है, अरे उस लड़की को मेरे बेटे से अलग करो, समथिंग लाइक this. Story का लिया हुआ सेंटेंस है दोस्त, बहुत इंपॉर्टेंट सेंटेंस है। एक्चुअली इसमें जो भी सेंटेंस हम लोग ले रहे हैं ना, अधिकांशतः किसी न किसी एग्जाम में आया हुआ है। मेरे सारे वीडियोज़ में जितना भी एग्जाम्पल्स हम लोग लिए हैं दोस्त, वो सारा एग्जाम्पल्स किसी न किसी एग्जाम में, किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में लिया गया है। उसी एग्जाम्पल्स को हम लोग हमेशा अपने सारे वीडियोस में ले रहे हैं दोस्त। मतलब चाहे वो हमारे क्लास 10 के एग्जाम में आया हो, 12 के एग्जाम में आया हो, 11 के एग्जाम में आया हो, किसी कॉम्पिटिटिव लेवल का क्वेश्चन में आया हो, पीओ के एग्जाम में आया हुआ हो, कहीं ना कहीं एग्जाम में आया हुआ होता है, उसी को हम लोग यहाँ पर लेते हैं। और जो हम लोग अपना प्रैक्टिस के लिए हम आपको जो स्लाइड देते हैं दोस्त, उसमें भी सारा जो क्वेश्चन होता है किसी न किसी एग्जाम में आया हुआ होता है। हाँ, कुछ एग्जाम्पल्स बाहर के भी होते हैं, अच्छे अच्छे बुक्स से ली गई होती हैं, लेकिन मैक्सिमम एग्जाम्पल जो है हमारे किसी न किसी एग्जाम से लिया हुआ है। अब जैसे हम लोग यहां पर पढ़े वर्ब के बाद हम लोग फ्रॉम लगाए, ठीक है दोस्त। अब हम लोग क्या सीखेंगे, एडजेक्टिव के बाद फ्रॉम लगाएंगे।
ठीक है, FROM का इस्तेमाल सिर्फ वर्ब के बाद ही नहीं होता, एडजेक्टिव के बाद भी होता है दोस्त। तब एडजेक्टिव किस तरह का होता है? Absent, vanished, different, far, free, safe, secure, separate, plus from plus object. दोस्त यहां पर सिर्फ इतना ही एडजेक्टिव नहीं होता, और भी होता है, बट हम कुछ को यहां पर मेंशन किए हैं so that we should have some idea. ठीक है, the station is far from here, जो स्टेशन है यहां से दूर है। जैसे हम लोग कहीं होते हैं, हमारे घर से स्टेशन थोड़ा दूर होता है, तो हम लोग क्या बोलते हैं, station is far from here, यहां से दूर है। हो सकता है 4 किलोमीटर हो, 5 किलोमीटर हो, whatever it may be, but it is far from here. His absence from the class was noticed, मतलब जैसे हम लोग होते हैं क्लास में, कभी आप भी किए होंगे, क्लास में जब आप एब्सेंट होते हैं तो टीचर लोग पॉइंट आउट करते हैं, अरे उस बेंच पे कॉर्नर वाला बच्चा आज नहीं आया है, ऐसे टीचर पॉइंट आउट कर लेते हैं। अगर आप रोज आ रहे हैं, अगर एक दिन आप वहां नहीं आएंगे तो definitely you will be pointed out, अरे वो बच्चा तो रोज आता था ना, वहां पर कॉर्नर में कौन था बच्चा, ऐसे आप पॉइंट आउट कर लिया जाएगा। तो his absence from the class was noticed, उसका जो अनुपस्थिति है कक्षा में वह ध्यान में ले ली गई। It is only a few steps from here to the post office, मतलब यहां से जो पोस्ट ऑफिस है, डाकघर है, क्या है, कुछ ही दूरी पे है, कुछ ही दूरी पे है। दोस्त एक काम भी कर सकते हैं हम लोग, यहां पर तो इस तरह का सेंटेंस यूज किया गया है, अगर हम लोग इसको फ्रेज में चाहें ना तो फ्रेज में भी यूज कर सकते हैं, हम लोग के पास कर सकते हैं, स्टोन थ्रो डिस्टेंस बोल सकते हैं, post office is stone throw distance from here. लेकिन यहां पर हम लोग चाहें तो वैसे भी यूज कर सकते हैं, ठीक है, वो तो फ्रेज है दोस्त, यहां पर हम लोग सिंपल सेंटेंस में यूज किए हैं। ओके, अब यहां पर देखते हैं, <clears throat> he is different from his brother in character, मतलब वह अपने भाई से चरित्र में, कैरेक्टर में अलग है। हो सकता है उसके जो भाई होंगे अच्छे होंगे और ये बंदा बुरा होगा, या ये भी हो सकता है जस्ट अपोजिट, उसके भैया बुरे होंगे और ये अच्छा होगा। तो हम लोग करते हैं ना, अरे यार तू अपने भाई से कैसा है यार, तेरा भाई कितना अच्छा है, तू ये बिल्कुल नहीं पढ़ता यार क्लास में, अक्सर जो टीचर लोग बोल देते हैं कभी कभी। Ram free Sita from Ravana, यहाँ पर राम ने सीता को रावण से मुक्ति कराई या कराते हैं या कराई, जैसे भी हम लोग चाहें तो यूज करेंगे। चूंकि ये सेंटेंस हमारा सिंपल प्रेजेंट में है तो कराते हैं लिखेंगे, ठीक है, नहीं तो हम लोग यहाँ पर फ्रीड भी लिख सकते थे, आज़ाद करवाए, ऐसे करके मुक्त करवाए, जैसे भी हम लोग चाहेंगे उसका अर्थ वैसे टेंस को चेंज करके हम लोग लगाएंगे दोस्त।
सी, जैसे हम लोग यहां क्या देखें, FROM का इस्तेमाल वर्ब प्लस FROM हुआ दोस्त, यहां पर एडजेक्टिव प्लस FROM हुआ, अब नाउन प्लस FROM लगाएंगे दोस्त। मतलब FROM का इस्तेमाल हर एंगल से हम लोग पकड़ रहे हैं, एडजेक्टिव के साथ भी हो सकता है, वर्ब के साथ भी हो सकता है, अब हम लोग नाउन के साथ भी सीखेंगे दोस्त। इसलिए हम आपको बोले थे हम लोग इसका कंप्लीट पोस्टमार्टम करेंगे कि अब इसके बाद कुछ ना बचे, ठीक है। जैसे descent, escape, exemptions, release plus from plus object. यहां पर इतना ही नहीं है दोस्त, याद रखिएगा, सिर्फ इतना ही नाउन नहीं होता, नाउन तो बहुत सारा है, बहुतों के साथ FROM लगाते हैं, but I have just put some example of it. From plus noun, जैसे मैं from a tree, from a hill, from library, from market, from shop etcetera, बहुत सारा हो सकता है दोस्त। जस्ट हम कुछ कुछ एग्जाम्पल्स को यहां पर रखने की कोशिश किए हैं ताकि हम लोग को समझना आसान हो जाए। And then from plus noun plus to plus noun, again noun plus to plus noun, from 1 to 100, 1 to 10, 1 to 100। यहां पर आप देखेंगे ये वाला एग्जाम्पल कि काउंट FROM 1 to 100, आप देख रहे होंगे काउंट FROM 1 to 100 है। इन the same fashion हम लोग क्या कर रहे हैं, 1 to 100 क्या है, नाउन है, तो FROM 1 to 100 यहां पर इस्तेमाल कर रहे हैं। Monday to Saturday, Monday to Saturday noun, ठीक है दोस्त। He needs rest from work, जैसे आप काम कर रहे हो, आप पढ़ाई कर रहे हो और इन बिटवीन आपको थोड़ा सा रेस्ट लेना चाहिए, है ना, क्योंकि आप ज़्यादा देर तक पढ़ेंगे तो हमारा जो माथा होता है थक जाता है और हमारे दिमाग का जो ग्रास्पिंग पावर है वो धीरे धीरे रुकने लगता है। तो क्या हो जाता है कि हम लोग उतना पकड़ नहीं पाते हैं। तो what should I do, हम लोग क्या करना चाहिए, we should take a bit rest while studying. जैसे आपने घंटा भर पढ़ लिया, 5 मिनट आपने आराम कर लिया, ओके। तो इस तरह से he needs rest from work. अगला है he saved the child from the fire, उसने बच्चे को आग से बचाया। देख रहे हैं, from the fire, from plus noun, from plus noun, from the fire. A tree gave us shelter from the rain, पेड़ जो है हम लोगों को बारिश से क्या करता है, बारिश में हम लोग को आश्रय देता है, यानी हम लोग को छुपने का जगह प्रोवाइड कराता है दोस्त। She plays the music from memory, मतलब she plays the music, उसने म्यूजिक मतलब वो म्यूजिक बजाती है कैसे, अपने मेमोरी से, उसको याद है, उसको सारे नोट्स याद हैं, and she uses all those notes by herself, खुद से वो करती है, खुद से काम करती है। इधर में भी हारमोनियम, में भी ड्रम, में भी तबला, में भी पियानो, व्हाटएवर।
Bread is made from flour, मतलब जो है रोटी जो है आटे से बनती है, रोटी जो है आटे से बनती है। फ्रॉम प्लस नाउन, ध्यान देना दोस्त। From his appearance he looks old, from his appearance he looks old, मतलब उसके दिखावा, रंग रूप, मतलब बाहरी जो उसका जो आवरण है, उसकी जो वेशभूषा है, उसका जो तरीका है दिखने का, उससे वो कैसा दिखता है, he looks old, वह थोड़ा अपने से बड़ा दिखता है। जैसे बहुत सारे लोग होते हैं जो अपने एज से बड़े दिखते हैं, या कभी कभी किसी का पहनावा ऐसा होता है जो कि थोड़ा सा वो बुजुर्ग दिखता है, अपने एज से थोड़ा बड़ा दिखता है, something like this. From a practical point of view it is stupid, मतलब अगर किसी के वास्तविक घटना से बात करें तो वो उसको क्या लगता है, ये मूर्ख वाला बात लगता है या मूर्खाई टाइप का लगता है, जैसा भी है, स्टूपिड है, बकवास है, कचड़ा है। This gift is from my girlfriend, oh no, just example है दोस्त, इससे ज़्यादा कुछ नहीं। यह जो गिफ्ट है, जो उपहार है, कहाँ से आया है? मेरी गर्लफ्रेंड से। नो, कोई गलत अर्थ नहीं समझने का, सिर्फ सेंटेंस है दोस्त। यह जो उपहार है कहाँ से है? मेरी गर्लफ्रेंड के द्वारा भेजा हुआ है दोस्त, ठीक है। तो फ्रॉम का इस्तेमाल हम लोग फ्रॉम प्लस नाउन का कर रहे हैं। इसका मतलब दोस्त अब हम लोग क्या इसका कंक्लूड करेंगे, कंक्लूड ऐसा करेंगे कि फ्रॉम का जो इस्तेमाल है हम लोग वर्ब के बाद कर रहे हैं, एडजेक्टिव के बाद कर रहे हैं और नाउन के बाद कर रहे हैं। मतलब अब हम लोग के पास फ्रॉम का अगर हम ये एग्जाम्पल देख लें तो हम लोग को लगता है दोस्त कि इससे बाहर अब हमको नहीं लगता है। हाँ, एग्जाम्पल्स तो बहुत सारे हो सकते हैं दोस्त, एग्जाम्पल में कोई कमी नहीं हो सकती है, एग्जाम्पल अनकाउंटेबल हो सकता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है दोस्त। लेकिन अब जो उसका दायरा है दोस्त, हम लोग जो उसका सारा को पेरिफेरी जो है इसको हम लोग कन्फाइन कर लिए हैं। तो कुछ इस तरह से हम लोग पढ़ रहे हैं। अगले वीडियो में किसी और एक खास preposition का हम लोग पोस्टमार्टम करेंगे दोस्त। ये जो सीरीज चल रहा है हम लोग का पोस्टमार्टम का चल रहा है, हर preposition का पोस्टमार्टम करेंगे दोस्त, ये इसी नाम से बनकर आएगा पोस्टमार्टम, ठीक है दोस्त। अगले वीडियो में मिलते हैं दोस्त, तब तक के लिए बाय दोस्त।